हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब के चैनल में और दोस्तो अगर आपके पास Redmi 5A का फोन है और आप सभी लोग जो अपने फोन को फैक्टरी रिजेंट करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में गाईज मैं आपको बताने वाला हूँ की कैसे आप सभी लोग अपने फोन को फैक्टरी रिजेंट कर सकते हैं तो चलिए गाईज वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो गाईज इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा सबसे पहले तो आपको अपने फोन में सेटिंग को open करना है सेटिंग को open करने के बाद यहाँ पे आपको अपने फोन में about phone का option आता है तो यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद guys यहाँ पे आपको जो है सबसे नीचे में factory recent का option आता है तो यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पे आपको जो है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है तो उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे निचे में erase all data का option आता है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके फोन में जो है फैक्टरी रिसेंट होना स्टार्ट हो जाएगा तो आप जो है अपने फोन में Erase All Data पे क्लिक करिए और आपको जो फोन है वो Factory Resend होना स्टार्ट हो जाएगा तो इसी तरीकी से आप से भी लोग अपने फोन में Redmi 5A के फोन में जो है Factory Resend कर सकते हैं तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए